दोस्तों, आज हम लोग करने वाले हैं तीन मजेदार experiment, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए सबसे पहला experiment शुरू करते हैं। दोस्तों, जब बॉम्ब ब्लास्ट होता है तो बहुत ही खतरनाक shock wave निकलता है। तो चलिए एक experiment करके देखते हैं इस तरह के क्रैकर जब ब्लास्ट होते हैं तो कितने दूर तक क्षति पहुंचाते हैं। इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर बैलून चिपका चुका है और यहाँ पर हम लोग इस क्रैकर को रख करके ब्लास्ट कराएंगे और फिर देखेंगे इसमें से कितने बैलून फूट जाते हैं और कितने बैलून बच जाते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा सर्कल है, उसके बाद थोड़ा सा बड़ा सर्कल है। तो चलिए देखते हैं कौन बच पाता है, कौन फूट जाता है। तो इसको मैं अब यहाँ पर ऐसे करके रख दे रहा हूँ और अब इसमें आग लगाएंगे। दोस्तों, मैंने बैलून को इतना दूर तक फैलाया था और बीच में ब्लास्ट कराया तो मात्र एक ही बैलून सेफली बच पाया, बाकी ये दो बैलून बचा हुआ है, लेकिन इसमें से भी हवा निकल चुका है। देख सकते हैं इसमें पूरा तरह से क्षति पहुंच चुका है। वो काफी खतरनाक है। दोस्तों, जब अंधेरी रात हो तो हम लोग अपनी आंखों से किसी चीज़ को नहीं देख पाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम लोग रात में नहीं देख सकते हैं। रात में देखने के लिए यूज किया जाता है night vision camera का। तो आज मेरे पास एक night vision camera है, तो चलिए इस night vision camera से देखते हैं रात में दिन में चीज़ें देखने वाली चीज़ें रात में कैसी दिखती है और इसका कलर कैसा होता है। तो चलिए देखना शुरू करते हैं। दोस्तों, नॉर्मल लाइट में और नॉर्मल कैमरा से यहाँ पर देख सकते हैं कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन जैसे मैं night vision camera on कर रहा हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं नवनीत कैसे दिखाई दे रहा है। वो <laughs> बहुत ही खतरनाक दिखाई दे रहा है। तो नवनीत, मुझे कुछ ऑब्जेक्ट दिखाओ। वो ये माचिस का एक बॉक्स है ग्रीन कलर का, इसका कलर समझ में ही नहीं आ रहा है। तो नवनीत, मुझे कुछ और दिखाओ इस कैमरा में।
ये फोम का ग्लास है।
ओह, ये फोम का ग्लास वाइट कलर का है और इसमें आ, कुछ अजीब सा कलर दिख रहा है, हालांकि वाइट ही दिख रहा है लेकिन ज़्यादा ज़्यादा ही रिफ्लेक्शन कर रहा है।
ये वाइट कलर
तो और इसको नॉर्मल लाइट में, नॉर्मल कैमरा से अगर देखा जाए तो ये कैसे दिखाई दे रहा है?
उजला दिखाई देगा।
नॉर्मल कैमरा से तो दिखाई नहीं दे रहा है।
ओ, ऐसे नहीं दिखाई।
<laughs> इतना अंधेरा में। इसको लाइट में हम लोग दिखाएंगे बाद में, लेकिन अभी देखिए, अभी यह ऐसे दिख रहा है। दूसरा कोई चीज़ दिखाओ। वो ये बैलून है, किस कलर का है ये तो पता भी नहीं चल रहा है।
ये ग्रीन कलर का बैलून है।
ग्रीन कलर का बैलून है, अच्छा चलो ठीक है, इसको बाद में लाइट में देखा जाएगा।
हाँ।
दूसरा दूसरा कोई चीज़ दिखाओ। वो ये तो मुझे लगता है स्टील का ग्लास है, इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। तो लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो मिरर दिखाओ, मिरर दिखाओ, मिरर कैसा दिखता है night vision camera से। वो इस तरह का मिरर है, इसमें से बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्शन हो रहा है। वो वो ये तो कैमरा के अंदर इतना ज़्यादा।
<laughs> रिफ्लेक्शन है कैमरा के अंदर। आ, हाँ अब दूसरा कोई चीज दिखाओ तो। बुक, यस बुक दिखाओ, बुक। हाँ ये कौन सा कलर दिखाई दे रहा है? और इस पर कुछ लिखा हुआ भी तो नहीं दिखाई दे रहा है ना। इस पर night vision camera से कुछ तो दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन अगर बुक के अंदर खोल के दिखाओ तो, बुक के अंदर वो night vision camera के यूज करके हम लोग रात में भी पढ़ाई कर सकते हैं। Adding more than one operation in हो, night vision camera का यूज करके हम लोग पढ़ाई कर सकते हैं अगर लाइट नहीं रहे तब। तो चलो अब दूसरा चीज दिखाओ।
ये प्रिज्म।
ये क्या है? ओ प्रिज्म है। ये भी तो मिरर के जैसा दिख रहा है। आ, ऐसा लग जा रहा है कि यह ग्लास है, इसमें ज़्यादा कुछ कलर चेंजिंग नहीं हुआ है। तो चलिए इन सारे चीज़ों को नॉर्मल लाइट में देखते हैं कैसा दिखता है यह। तो दोस्तों नॉर्मल कैमरा से और नॉर्मल लाइट से यहाँ पर देख सकते हैं नवनीत कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है और इसका कलर कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो अब नवनीत फोम का ग्लास दिखाओ तो किस तरह से दिख रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं यार नॉर्मल लाइट में फोम का ग्लास कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। और यह है ग्रीन कलर का बैलून जो हम लोग night vision camera से देखे हैं और जिसका कलर थोड़ा सा भी पता नहीं चल रहा था। इसी तरह से माचिस देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है <laughs> नॉर्मल कैमरा से और नॉर्मल लाइट में। इसी तरह से इस बुक को देख सकते हैं, इस बुक पर लिखा हुआ है कुछ और राइट विजन कैमरा से इसके ऊपर नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन इसके अंदर ब्लैक कलर से जो लिखा हुआ था उसे हम लोग इजीली पढ़ सकते थे night vision camera से। लेकिन कुछ ऐसा कलर है जिसे हम लोग नहीं पढ़ सकते हैं, जैसे कि वाइट। और यह है प्रिज्म। इसी तरह से एक मिरर भी दिखाया गया था, यह मिरर है, यहाँ पर देख सकते हैं। <laughs> और यह स्टील का ग्लास है, इसका कलर कुछ खास चेंजिंग नहीं लग रहा है। दोस्तों यह है fiber optics cable. इस केबल का यूज करके लाइट के थ्रू डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है और हमारा इंटरनेट बहुत ही फास्ट चलता है। तो ऐसे में मुझे जानने की इच्छा है कि क्या होता है इस fiber optics cable के अंदर जिससे लाइट दूर दूर तक चला जाता है और हमारा इंटरनेट स्पीड बहुत ही ज़्यादा फास्ट चलता है। तो चलिए इसके अंदर देखते हैं क्या है इसके अंदर। दोस्तों इस कमाल के केबल में मुझे एक बहुत ही खास चीज़ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं इस वायर को मैं ऐसे ऐसे बेंड कर दे रहा हूँ बहुत ही ईजिली, लेकिन जैसे ही मैं इसको इस साइड बेंड करना चाह रहा हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं यह बेंड नहीं हो रहा है।
ऐसा लग रहा है हमारे उंगलियों की तरह यह बेंड नहीं हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही यह मेरा उंगली है तो मैं इसको इस तरह से बेंड कर सकता हूँ, इस तरह से, लेकिन इसको ऐसे नहीं बेंड कर सकता हूँ। ऐसे बेंड करने पर मेरा उंगली टूट जाएगा। इसी तरह से इस वायर में भी इस तरह से तो बेंड हो जा रहा है, लेकिन इस तरह से बेंड नहीं हो रहा है। तो चलिए सबसे पहले इसके लेयर को हटाते हैं और फिर देखते हैं इसके अंदर क्या लगा हुआ है। तो दोस्तों मैं अब इसको छील दे रहा हूँ यहाँ से। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा पतला पतला फाइबर के जैसा लगा हुआ है और यहाँ पर इसके अंदर दो पतला पतला वायर है। इसको तो बाद में खोलेंगे। ये देख सकते हैं यही है जो इस तरह से बेंड हो जा रहा था और इस तरह से करने पर बेंड नहीं हो रहा था। अभी तो फ़िलहाल हो जा रहा है। और चलिए अब इसके अंदर देखते हैं क्या है इस बीच वाले वायर के अंदर। वो यहाँ पर देख सकते हैं यह निकल चुका है और इसके अंदर देख सकते हैं यह ग्लास के जैसा पतला सा जो दिख रहा है, इसी से लाइट एक जगह से दूसरे जगह बेंड होते हुए चला जाता है टोटल इंटर इंटरनल रिफ्लेक्शन के द्वारा। यहाँ पर देख सकते हैं यह कितना पतला है और इसमें ऑयल के जैसा भी कुछ कुछ लगा हुआ है इसके अंदर। और ये जो आ, तीन कलर का वायर के जैसा दिख रहे हैं, इससे पावर सप्लाई किया जाता है, जिससे पावर भी एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है। तो दोस्तों देखा आपने यह कितना कमाल का चीज़ है। इतने से पतले से प्लास्टिक या ग्लास के वायर से लाइट एक जगह से दूसरे जगह चला जा रहा है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होकर के। जैसे कि हम लोग जानते हैं लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, लेकिन इस वायर में हम लोग कहीं भी बेंड करके भी ले जा सकते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के द्वारा। दोस्तों ऐसे ही अमेजिंग science वीडियोस देखने के लिए अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट science वीडियोज के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।